Hello friends, welcome back to positive approach. This is Nitesh Bhardwaj. कैसे हो आप? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से जो है अपनी कमीशन की तैयारी कर रहे होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है, आज हम पढ़ेंगे प्रोबेबिलिटी के बारे में। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि प्रोबेबिलिटी में हम पहले इसके कुछ फॉर्मूलाज पढ़ेंगे, फिर इसके क्वेश्चन करेंगे, जिनमें कुछ सिंपल क्वेश्चन करेंगे, थोड़े से टिपिकल करेंगे, कुछ में जो है अब परमुटेशन और कॉम्बिनेशन का यूज होगा। मैंने बोला था आपको जब हम वो चैप्टर पढ़ रहे थे परमुटेशन और कॉम्बिनेशन, तो उसका जो है प्रोबेबिलिटी में यूज होगा। तो आई होप वो चैप्टर आपने पढ़ लिया होगा और उसके आपको अच्छे से समझ होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि Sample space क्या होता है। Sample space, Sample space क्या होता है? मतलब टोटल पॉसिबल ऑफ आउटकम, मतलब कितने भी जो पॉसिबल आउटकम होंगे उसका जो सेट होता है वो क्या कहलाता है? Sample space कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल Sample space हुआ, मान लीजिए एक कॉइन है, हमने उसको टॉस किया, या तो हेड आया या तो टेल आया। अगर मान लीजिए दो कॉइन हमारे पास है तो क्या आएगा हमारे पास? दो कॉइन हमारे पास है तो हमारे पास आएगा या तो head head, head tail, tail head, या तो टेल टेल। ठीक है, ये तो इसे क्या कहते हैं, ये हुआ हमारा Sample space. ठीक है, total possible outcomes. I hope आपको Sample space समझ आ गया होगा। इसके बाद एक टर्म आती है Sample event. Sample event क्या होता है? इस Sample space का कोई सबसेट, इस Sample space का कोई सबसेट क्या कहलाता है? Sample event. फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए जैसे कोई इवेंट है हमारे पास कि दो कॉइन को टॉस किया और दोनों बार हेड आया। ठीक है, तो यहाँ पर क्या आया हमारे पास सेट में? हेड हेड आया। तो ये देखिए आप क्या इसका सबसेट है, A is subset of S. जी हाँ, तो ए को हम कहेंगे Sample event. ठीक है, यहाँ पर हेड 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 टेल भी हो सकता है, मान लीजिए दो ले लिया तब भी देखिए इसका सबसेट है, तो ये हमारा क्या आया, इवेंट आया। और हाँ, अगर मान लीजिए यहाँ पर सिंगल एलिमेंट है, जैसे सिर्फ हेड हेड ही है, या हमारे पास हेड टेल है, या टेल हेड है हमारे पास मान लीजिए, तो इस तरह के इवेंट को क्या कहते हैं? Simple event. क्या कहते हैं इन्हें? Simple event. ये कुछ टर्म्स हैं जो आपको पता होनी चाहिए, कई बार इन्हीं में से जो है एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पुट हो जाता है, तो ठीक है, ये आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, इसके बाद एक टर्म आती है mutually exclusive की। mutually exclusive की, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है कि कोई दो इवेंट है वो एक साथ नहीं होंगे। जैसे हम मान लीजिए कॉइन को टॉस करते हैं, ठीक है, कॉइन को टॉस किया, या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा, दोनों एक साथ नहीं आ सकते, तो ये दोनों इवेंट क्या है? Mutually exclusive. मान लीजिए कोई इवेंट है ए, एक कोई इवेंट है बी, mutually exclusive कब होंगे? जब इनका इंटरसेक्शन क्या होगा?
फाई होगा, इनमें कुछ भी कॉमन नहीं होगा। जैसे मान लीजिए कॉइन को टॉस किया, ए इवेंट आया मान लीजिए हेड, बी आया टेल, तो इनमें क्या कॉमन है? कुछ भी नहीं कॉमन है, तो फाई कॉमन आया। ठीक है, अब देखिए ध्यान दीजिए, probability of phi is equal to zero, probability of mutually exclusive event क्या आ गया? जीरो आ गया। ठीक है, यहां तक आपको क्लियर हो गया। अब मान लीजिए अगर हमें प्रोबेबिलिटी है, जैसे प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ए, ठीक है, कोई इवेंट है ए, उसकी प्रोबेबिलिटी होती है पी ऑफ ए, हमें निकालना है प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ए की प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट ए, वो डिनोट होगा पी ऑफ ए डैश से, तो उसको हम क्या करेंगे, minus P of A, one minus P of A. ठीक है, ये क्या इंप्लाइज करता है कि probability of event plus probability of not A is equal to one. Probability of A plus probability of not A क्या होगा, किसके बराबर होगा, वन के बराबर होगा। ठीक है, आई होप ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। हाँ, एक चीज मैं आपको यहाँ पर बताना भूल गया कि मान लीजिए तीन कॉइन टॉस किए जाते हैं तो उनका Sample space हमें कैसे लिखा जाता है। एक पहली बात, एक और चीज याद रखिएगा, Sample space होता है two raise to power N. जैसे मान लीजिए कोई कॉइन है, हमने कॉइन के केस में कोई कॉइन टॉस किया तो कितना Sample space होगा, मान लीजिए एक बार टॉस किया तो दो आएगा, दो बार टॉस किया तो two raise to power two four आएगा, two raise to power three किया तो कितना आएगा, एट नंबर ऑफ एलिमेंट आएंगे Sample space में। ठीक है, देखिए कैसे, अब ध्यान दीजिए एक शॉर्ट ट्रिक आपको बताता हूँ। हेड टेल, ये हुआ मतलब हमने एक बार कॉइन को टॉस किया। ठीक है, देखिए दो इवेंट आए, अगर एक बार टॉस किया तो two raise to power one two, head होगा या तो टेल होगा। अब जब हम कॉइन को दो बार टॉस करेंगे तो आपने क्या करना है, सिंपल इस हेड के साथ एक बार हेड टेल लिखना है, इस टेल के साथ भी हेड टेल लिखना है। ठीक है, तो उसका Sample space देखिए मैं आपको बता दूं, अगर कॉइन को दो बार टॉस किया गया, head head, head tail, tail head, tail tail, ये आ गया Sample space. इस शॉर्ट तरीके से आप जो इनका Sample space निकाल सकते हैं, आपको रटा लगाने की जरूरत नहीं है कि ऐसे ही आपने याद रखना है। सिंपल लिखिए, एक बार कॉइन को टॉस किया, हेड टेल आया। ठीक है, अब यहाँ पर भी कॉइन को टॉस किया, हेड टेल आया, इधर अगेन कॉइन को दूसरी बार टॉस किया, हेड टेल आया। ठीक है, sample space head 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 head. अब अगर मान लीजिए तीन बार किया तो इस हेड के सामने हेड टेल लिखिए, इसके सामने हेड टेल लिखिए, इसके सामने हेड टेल लिखिए, इसके सामने हेड टेल लिखिए। देखिए Sample space क्या होगा, हेड हेड हेड, देखिए head head head, head head tail, अब head tail head, head tail tail, ये खत्म हो गया। यहाँ पर आइए, टेल हेड हेड, देखिए टेल हेड हेड, फिर आएगा tail head tail, tail head tail, उसके बाद क्या आएगा tail tail head, tail tail head, और उसके बाद आएगा tail triple tail. Total number of element कितने होने चाहिए, two raise to power three eight, one two three four five six seven eight. और देखिए आपको रट्टा लगाने की भी नीड नहीं है, आपने इस तरीके से याद रखना है, ठीक है। अगर मान लीजिए चार बार टॉस करेंगे तो इसके सामने हेड टेल करिए, इसके सामने हेड टेल करिए और ऐसे काउंट करिए, ठीक है। I hope sample space निकालना भी आपको आ गया होगा, ठीक है। अब कुछ फार्मूलाज मैं आपको बता देता हूं। जैसे मान लीजिए probability of A union B क्या होगी, probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B, ठीक है। प्रोबेबिलिटी ऑफ क्या होगी, ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है। अब मान लीजिए अगर इवेंट है mutually exclusive, क्या है mutually exclusive, तो हमें पता है कि P of A intersection B कितना होगा हमारे पास, फाइव होगा, तो ये फाइव आ जाएगा। अगर ये mutually exclusive है तो पी ए यूनियन बी क्या होगा, P of A plus P of B, बिल्कुल सिंपल, ठीक है। अब एक और formula, P of A union B union C. Exam में लास्ट बार ये एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया गया था, तो आपको फार्मूलाज भी जो है याद होने चाहिए। क्या है, probability of A plus probability of B plus probability of C minus P of A intersection B minus P of B intersection C minus P of C intersection A plus P of A intersection B intersection C. ये इसका फार्मूला है। अगर मान लीजिए यहाँ पर ए बी और सी mutually exclusive है तो ये सारी वैल्यू जीरो हो जाएगी, हमारे पास सिर्फ यही रहेगा। तो ठीक है, आपको ये चीज़ें भी जो है बीच में पता होनी चाहिए कि P A union B union C, P A plus P B plus P C भी होता है कब, जब ए बी सी क्या है mutually exclusive, क्योंकि ये सारी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, क्योंकि probability of A intersection B कितना है, जीरो होगा अगर ए और बी क्या है mutually exclusive, ठीक है। I hope यहाँ तक आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अब एक चीज और आपको बता देता हूं, जैसे इवेंट होते हैं, ठीक है, जैसे मान लीजिए पी ए और बी लिखा गया हो, पी ए और बी, इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब होता है पी ए यूनियन बी और P A and B, and का क्या मतलब होता है, मैंने परमुटेशन में और कॉम्बिनेशन में भी आपको बताया है, इसका मतलब होता है इंटरसेक्शन, ठीक है। I hope ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। और का मतलब यूनियन होगा, एंड का मतलब इंटरसेक्शन होगा।
ठीक है, अब एक चीज आपको और बता देता हूं यहां पर, मान लीजिए कोई इवेंट है ए माइनस बी, ठीक है, ए माइनस बी है, तो इसका क्या मतलब हुआ, ये होता है ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट। कैसे हुआ अभी आपको बताता हूं, आपको बिल्कुल भी जो है रट्टा लगाने की जरूरत नहीं है। देखिए मान लीजिए ये इवेंट है ए हमारे पास, ठीक है, और दूसरा इवेंट है बी हमारे पास। ये क्या है, ए है, ये बी है, तो इनका कॉमन हिस्सा क्या होगा, ये कॉमन पार्ट क्या होगा, ए इंटरसेक्शन बी। ठीक है, हमें क्या निकालना है, ए माइनस बी। तो देखिए ये है हमारा ए, इससे बी माइनस करना है हमें, ये वाला हिस्सा, तो सिर्फ ये वाला पोर्शन आया। ठीक है, हमें ए माइनस बी के लिए ये वाला पोर्शन आया। ठीक है, तो इसको हम एक तो ए इंटरसेक्शन बी लिख सकते हैं और एक क्या लिख सकते हैं, A minus A intersection B. ठीक है, देखिए ये फार्मूलाज हो गए, इनके साथ पी लगाइए, P of A minus B कितना आया, probability of A intersection B complement, या आप लिख सकते हैं probability of A minus probability of A intersection B. आपको देखिए या मैं फिर से बता देता हूं, आपको रट्टा लगाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अगर मान लीजिए हमारे पास आया ए नॉट बी, ये है क्या, कम कोई इवेंट है A not B, A not B है, तो क्या होगा, ए माइनस बी। ठीक है, या तो आप देखो इस ए से इस बी को माइनस कीजिए, कौन सा पोर्शन आएगा हमारे पास, देखिए इस ए इवेंट से हमने ये वाला बी माइनस कर दिया तो सिर्फ ये वाला इवेंट आया। ठीक है, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, देखिए P of A, P of A किया हमने पूरा, देखो पी ऑफ ए किया minus P of A intersection B, ये कॉमन पोर्शन हटा दिया। ठीक है, अगर कॉमन पोर्शन हटा दिया हमने तो हमारे पास क्या बचा, ये था कॉमन पोर्शन, ये था, ये हमने हटा दिया, तो क्या बचा हमारे पास, P of A minus B. ठीक है, ठीक है, यहां तक आपको समझ आ गया होगा। देखिए एक ये फार्मूला भी हो सकता है, कैसे, P of A intersection B complement. देखिए ये है हमारे पास ए, ये है हमारे पास B, A intersection B complement, B है ये, बी क्या है ये, ठीक है, बी कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, बी कॉम्प्लीमेंट होगा ये पोर्शन हमारा, ठीक है, बी कॉम्प्लीमेंट ये पोर्शन होगा, क्योंकि बी का मतलब, बी कॉम्प्लीमेंट का क्या मतलब, नॉट बी. ठीक है, तो टोटल में से हमने बी माइनस किया, ठीक है, तो ये पोर्शन आया हमारे पास। अब हमसे देखिए A intersection this portion, A है हमारा सारा इंटरसेक्शन ये वाला पोर्शन, तो क्या बचा हमारे पास, यही पोर्शन बचा फिर से, ठीक है, P of A minus B. तो आई होप ये दोनों फार्मूला जो आपको याद हो गए होंगे, बिल्कुल भी रटा लगाने की इसमें जरूरत नहीं है। अगर आपके पास पूछा जाए event A not B, P of A minus B करिए, फार्मूला आपके पास दोनों आ गए। पी ऑफ ए से अगर ए इंटरसेक्शन बी माइनस करना है वो करिए, या P of A intersection B complement करिए। ठीक है, आई होप ये आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे इसके जो भी बिल्कुल बेसिक फार्मूलाज थे। अब हम इसके न्यूमेरिकल करते हैं और देखते हैं क्वेश्चन कैसे सॉल्व होता है।
इसमें कॉम्बिनेशन का भी यूज़ होगा, परमुटेशन का भी यूज़ होगा, तो उन वीडियो को जो मेरी पुरानी वीडियोस हैं परमुटेशन कॉम्बिनेशन पर उनको अच्छे से देख लें। अगर आपको फिर भी नहीं आती तो मैं तो हूँ ही यहाँ पर, आपको फिर से करवाऊंगा, तब तक करवाऊंगा जब तक आपको समझ नहीं आ जाता। ये मेरी ड्यूटी है कि आपको मैं अच्छे से इसके नोट्स प्रोवाइड करवाऊँ। देखिए क्वेश्चन नंबर वन क्या है, अगर आपको समझ नहीं आता है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं ताकि जो है मैं आपको और आसान तरीके से जो है बता सकूं। ठीक है, अब देखिए बिल्कुल फास्ट करेंगे। One card is drawn from a well shuffled deck of 52 card. हमें पता है Sample space कितना आ गया, 52 कार्ड आ गए। ठीक है, क्योंकि ताश के पत्ते में कितने कार्ड्स होते हैं, बावन कार्ड होते हैं। If each outcome is equally likely, हमें निकालना है एक card. Calculate the probability of the card will be a diamond. कि प्रोबेबिलिटी ऑफ अ डायमंड की निकालनी, ठीक है, probability of a card a diamond. बिल्कुल फास्ट करेंगे। देखिए डायमंड, हमें पता है डायमंड के कितने कार्ड होते हैं, बताइए। डायमंड के होते हैं हमारे पास थर्टीन कार्ड। ठीक है, कितने में से निकालने हैं, फिफ्टी टू में से। कितना आ गया, वन बाय फोर, बिल्कुल इजी है। ठीक है, दूसरा क्या है, नॉट एन ए का प्रोबेबिलिटी ऑफ, मान लीजिए ए का को मैं ए से डिनोट करूंगा, तो पहले हम निकालेंगे प्रोबेबिलिटी ऑफ ए का। प्रोबेबिलिटी ऑफ ए का क्या होगी, नॉट एन ए का पूछा ना, नॉट के लिए हम क्या करेंगे, पी ऑफ ए डैश होगा, क्या होगा वो, one minus P of A. ठीक है, तो उसके लिए पहले हमें पी ऑफ ए निकालना है। तो पी ऑफ ए का कितने आए, चार बटा बावन। ठीक है, क्योंकि चार ए का होते हैं। ठीक है, one four the four, one over thirteen, which is equal to one minus one over thirteen, that is equal to twelve over thirteen. तो ये आ गई प्रोबेबिलिटी ऑफ ए का वन ओवर थर्टीन आया, और probability of not an A का कितना आया, one minus P of A, one minus one over thirteen, that is twelve over thirteen. ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन देखिए ऑप्शन सी क्या है, a black card, probability of a black card. बिल्कुल फास्ट करूंगा। Total number of black cards कितने होते हैं, ट्वेंटी सिक्स। कितने में से, Sample space कितना है, फिफ्टी टू, कितना आया, वन बाय टू। अब total number of probability of red card भी कितनी आएगी, रेड कार्ड भी ट्वेंटी सिक्स ही होते हैं, तो वन बाय टू आएगी। चलिए अगला करते हैं, क्या पूछ रहा है, not a diamond, not a diamond. देखिए डायमंड का हमने निकाला है, तो not a diamond, P D dash से मैं डिनोट कर रहा हूं इसे। ठीक है, one minus P of diamond. ठीक है, तो कितना आया, one minus one over four, that is equal to three over four. बिल्कुल ईजी है। उसके बाद लास्ट क्या है, not a black card. Not a black card को दो तरीके से कर सकते हैं आप। देखिए ब्लैक कार्ड है, one minus P of black card कर दीजिए, one minus one over two कितना आ गया, वन ओवर टू। या तो आप कर दीजिए, देखिए अगर कोई भी ब्लैक कार्ड नहीं है तो ऑब्वियस है कि रेड कार्ड होंगे, तो रेड कार्ड कितने होते हैं, twenty six by fifty two.
one over two. ठीक है, इससे भी वही आया, इससे भी वही आया, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या बोलता है, A bag contain nine discs, of which four are red, three are blue, two are yellow. Disc is drawn at a random from the bag. Calculate the probability that it will be red. देखिए कितना इजी क्वेश्चन है। Sample space कितना है इस पर, नाइन है। कितना है टोटल नंबर ऑफ डिस्क, नाइन है। रेड मैं बिल्कुल फास्ट करूंगा। प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड, रेड कितनी है हमारे पास, देखिए रेड कितनी है, फोर है, तो कितना आ जाएगा, फोर ओवर नाइन। ठीक है, blue, probability of blue, blue कितनी है हमारे पास, थ्री है, three divide by nine that is equal to one over three. उसके बाद क्या आया, येलो, येलो कितनी है हमारे पास, टू है, टू डिवाइडेड बाय नाइन। ठीक है, not blue, P B dash one minus one over three, क्योंकि क्या होगा, one minus P of blue होगा, which is equal to two by three. अब बोल रहा है आइदर रेड और ब्लू, और मैंने आपको बताया है और, और आ गया तो और का क्या मतलब हुआ, प्रोबेबिलिटी ऑफ आइदर रेड और ब्लू, यूनियन लगाना है, लगाइए formula, P of R plus P of B minus P of R intersection B. ठीक है, अब ध्यान दीजिए, या तो रेड है, देखो रेड और ब्लू में कॉमन क्या है, कुछ भी नहीं है, रेड और ब्लू में कोई भी चीज कॉमन नहीं होगी, तो ये क्या हुआ, mutually exclusive event हुआ। तो इसकी इंटरसेक्शन, इसका माफ कीजिएगा, इसका इंटरसेक्शन क्या आया, फाइव आया और प्रोबेबिलिटी आ गई zero. P of red, probability of red कितनी है, four by nine, probability of blue कितनी है, वन बाय थ्री। ठीक है, करिए सॉल्व, नाइन एलसीएम, फोर प्लस थ्री सेवन बाय नाइन। देखिए कितना इजी क्वेश्चन है, आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। कल हम इसके ऊपर और ज्यादा क्वेश्चन करेंगे ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए। देखिए इस क्वेश्चन में जो है कॉम्बिनेशन का यूज होगा और आइए देखते हैं कैसे। A committee has two person is selected from two man and two women. Committee हमें करनी है ऑर्गेनाइज, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, टू मैन होने चाहिए, टू वुमेन होनी चाहिए। देखिए लिखा है इन्होंने two man and two women. What is the probability that the committee will have no man? Probability of no man, ध्यान दीजिएगा। दूसरा क्या है, प्रोबेबिलिटी ऑफ वन मैन। तीसरा क्या है, प्रोबेबिलिटी ऑफ टू मैन।
बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप समझिएगा। देखिए कैसे, क्या बोल रहा है कि कमेटी निकालनी है हमने, committee of two person is selected. कितने पर्सन सेलेक्ट करने हैं? टू पर्सन हमने जो है सिलेक्ट करने हैं। देखिए टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं? टू प्लस टू फोर, तो फोर में से हमने कितने सेलेक्ट करने हैं? टू, और वो कितने वे से होंगे? फोर सी टू वे से। चार में से दो आदमी सेलेक्ट करने हैं हमने, किस वे से हो गए? फोर सी टू वे से। ठीक है, ये तो हो गया हमारा Sample space कि हमें बोला गया है कि कमेटी बनानी है हमने दो बंदों की। ठीक है, टोटल कितने हैं? दो आदमी हैं, दो औरतें हैं, तो टोटल कितने हो गए? चार। चार में से दो निकालने हमने, ये तो आ गया हमारा ओवरऑल। अब हमसे बोला गया कि नो मैन, कोई भी आदमी नहीं है, तो ऑब्वियस है टू वुमेन होगी, तो टू वुमेन कितने में से सिलेक्ट होगी? टू में से ही। Two C two divided by sample space कितना है? फोर सी टू। कितनी वुमेन थी? दो, और दो ही हमें सेलेक्ट करने, क्योंकि क्या बोल रहा है? नो मैन, कोई भी आदमी नहीं चाहिए हमें, तो ऑब्वियस है दो औरतें होंगी, तो दो औरतें कितने में से सिलेक्ट होगी? टू वे से सिलेक्ट होंगी, तो कितना आ गया? Two multiplied by one divide by four multiply by three which is equal to one divide by six, two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, वन बाय सिक्स। ठीक है, अब देखिए वन मैन, क्या बोल रहा है कि एक आदमी है। ठीक है, एक आदमी कितने में से सिलेक्ट होगा? दो मैन है हमारे पास, देखिए टू सी वन। ठीक है, लेकिन हमें चाहिए कमेटी दो बंदों की, अभी तो हमारे पास एक ही हुआ, तो दूसरा किससे सिलेक्ट करेंगे? औरत से सिलेक्ट करेंगे, एंड एंड टू सी वन, और एंड का क्या मतलब होता है? मल्टीप्लाई। एक आदमी हो गया और, और एक हमें और चाहिए, ठीक है, और एंड के लिए हम क्या करते हैं? मल्टीप्लाई करते हैं, डिवाइडेड बाय कितना है ऊपर? फोर सी टू करिए, two multiply by two divide by four multiply by three which is to one by three आ गई प्रोबेबिलिटी। टू मैन, ठीक है, टू मैन किससे सिलेक्ट होंगे? टू मैन से, तो कितना आ गया? Two C two divide by four C two, जो इसके बराबर है, कितना आ गया? वन बाय सिक्स। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा कि कैसे जो कॉम्बिनेशन का यहाँ पर यूज हो रहा है, ये चीज यहाँ पर मल्टीप्लाई क्यों हुआ। ठीक है, ये मैंने आपको बहुत डिटेल में कॉम्बिनेशन में बताया हुआ है, वो वीडियो नहीं देखी कल तक उन वीडियो को भी देखिए, और कल जो वीडियो आएगी उसमें मैं आपको और क्लियर तरीके से बताऊंगा, फिर से बताऊंगा मैं आपको कि ये चीज़ें क्यों होती हैं। जैसे अभी मैंने बताया वन मैन, इसमें भी बता देता हूँ। देखिए वन मैन, वन मैन होगा दो मैन से सिलेक्ट, तो हमने सिलेक्ट कर लिया टू सी वन, एंड अभी तो कम, कमेटी हमारे पास कंप्लीट हुई नहीं, क्योंकि कमेटी के लिए हमें टू पर्सन चाहिए। ठीक है, तो two C one and and two C one क्यों? क्योंकि हमें एक और मेंबर चाहिए, वो किस किससे सिलेक्ट होगा? वुमेन से, और एंड लग रहा है तो एंड के लिए हम क्या करते हैं? मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर क्या हुआ? मल्टीप्लाई हुआ, क्योंकि सबसे ज्यादा कंफ्यूजन यहीं पे होता है कि यहाँ पर हमें प्लस करना है और मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, कल वाली वीडियो में और ऐसे क्वेश्चन आपके साथ लेकर आऊंगा ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए कहाँ पर मल्टीप्लिकेशन होगी, कहाँ पर प्लस होगा, कैसे जो है प्रोबेबिलिटी वाले क्वेश्चन जो हम सॉल्व करेंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।